सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर 21 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास सेवन्थ की वर्कशीट है, सब्जेक्ट मैथमेटिक्स है, 4 अक्टूबर 2021 की वर्कशीट है। टॉपिक है सॉलिड शेप्स अराउंड अस, हमारे आसपास की ठोस आकृतियाँ। लेट्स रिकॉल, आओ दोहराते हैं। स्टेट ट्रू और फॉल्स, आपको सही या गलत में उत्तर देना है। तो फर्स्ट देखते हैं हम।
तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट देखते हैं the circle, square, triangle and rectangle are example of plane figures. एक वृत्त, त्रिभुज, वृत्त तथा आयत समतल आकृति के उदाहरण हैं। तो इसके आगे आप लिखेंगे ट्रू। ओके, सेकंड है cylinder is a two D figure and triangle is a three D figure. बेलन एक द्विविमीय आकृति है तथा त्रिभुज एक त्रिविमीय आकृति है। इसका आएगा फॉल्स। ठीक है, अब नेक्स्ट है, ये नंबर में गलती है यहाँ पर one two three four five, ये फाइव है। ठीक है, तो आप ऐसा कर लेना। अब नेक्स्ट है बच्चों, in oblique sketch of solid the measurements are kept proportional. किसी ठोस के तिर्यक चित्र के माप समानुपात में रखे जाते हैं, तो इसका होगा फॉल्स। ठीक है, नेक्स्ट है a solid shape with no vertex is sphere. Oblique sketch वाला, इसका इसकी हिंदी बता देती हूँ मैं आपको। In oblique sketch of solid the measurement are kept proportional. इसकी हिंदी है किसी ठोस के तिर्यक चित्र के माप समानुपात में रखे जाते हैं, तो ये फॉल्स है। ठीक है, इसलिए a solid shape with no vertex is sphere, एक ठोस आकृति जिसका कोई चीज़ नहीं है गोला होती है, या फिर जिसका कोई वर्टेक्स नहीं होता वो क्या होती है, गोला होती है, स्पेयर होती है, तो ये भी फॉल्स है। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट है the common proportion of two adjacent faces of a cube is called edge. एक घन के दो सटे हुए फलकों के बीच का उभयनिष्ठ भाग किनारा कहलाता है। तो देखिए बच्चों ये क्या है, ये ट्रू है। अब नेक्स्ट देखते हैं, let's make a birthday cap using cardboard for your brother sister और हिज और हर बर्थडे। गत्ते के किसी टुकड़े द्वारा अपने भाई या बहन के लिए उसके जन्मदिन पर टोपी बनाइए। Also prepare three same size gift boxes of cubical shape for him her.
और आपको उसके लिए तीन समान घनाकार आकृति के बॉक्स भी बनाने, जो जैसे गिफ्ट्स वगैरह के बॉक्सेस होते हैं ना, वो बनाने आपको। Now place these boxes on floor adjacent to each other. अब आपको एक दूसरे को उनके पास रखना है, उनसे सटा कर रखना है तीनों बॉक्सेस को। Now answer the following questions. और अब इन प्रश्नों के उत्तर देने बच्चों आपको। क्वेश्चन नंबर वन पूछा हुआ है, name the shape of the birthday cap. Birthday cap का शेप बताइए। तो उसका आंसर तो हो गया कॉन, जो शंकु होता है ना, ऐसा शेप होता है उसका। And find the number of edges, vertices and faces of this cap. आपको उसके फलक शीर्ष तथा किनारे की संख्या बतानी है। तो आप लिख देंगे एजेस ज़ीरो, वर्टिसेस ज़ीरो, फेस होगा उसका वन। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, observe the cubical boxes which you have put on the floor and tell the number of faces of each cubical box which you can visualize. अब आपको जिन घनाकार डिब्बों को आपने ज़मीन पर रखा उन्हें ध्यान से रखकर आपको बताना है कि आप उन पर कितने फलक देख पा रहे हैं। तो उसका आंसर होगा बच्चों थ्री। कितने फलक देख पा रहे हैं? थ्री, तीन फलक देख पा रहे हैं आप उनके। और नेक्स्ट है also name the shape which has been formed by putting these three boxes on the floor. और इसमें क्वेश्चन है कि उन्हें ध्यान से देखने पर, ध्यान से देखने पर आप कैसे बता सकते हैं। आपको ये बताना है कि प्रत्येक जो डिब्बा होगा उसके जितने फलक देख पा रहे हैं आपको उनकी संख्या भी बतानी होगी। तो उनकी संख्या होगी बच्चों वन टू थ्री, ठीक है, जो फलक आप देख पा रहे हैं। अब नेक्स्ट है a bulb is kept burning just right above your book. आपकी पुस्तक के ऊपर एक जलता हुआ बल्ब बिल्कुल सीधा है, जैसे ये पिक्चर में दिखा हुआ सीधा जल रहा है बिल्कुल बुक के ऊपर। Now the shape of the shadow obtained and draw the rough sketch of the shadow. तो अब आपको बताना है कि इस प्रकार जब बल्ब जलता हुआ हो, इस प्रकार प्राप्त होने वाली छाया की आकृति का नाम बताना है आपको और उस आकृति का रफ चित्र भी बनाना है। तो उसका नाम तो है बच्चों रेक्टेंगल, और रफली सा आप चित्र बना देंगे उसका, देखिए ऐसा, ये रेक्टेंगल शेप होती है कुछ, ठीक है, ऐसे बना देंगे। अब क्वेश्चन नंबर फोर है, draw the top front and size side view of the given picture. आपको ये जो कार दिखाई हुई है इसका टॉप फ्रंट का, इसका साइड व्यू बताना है और इसका फ्रंट व्यू कैसा दिखेगा वो बताना है। तो आपकी WORKSHEET में ही आया था ये। देखिए बच्चों, ये तो कार का साइड व्यू है, ऐसे बना देंगे आप। ये इसका टॉप व्यू है और ये है इसका फ्रंट व्यू, ठीक है। अब आगे देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव है net of the dice is given below now answer the following question आपको ये डाइस का एक जाल दिया हुआ है, ठीक है? ये पासे का एक जाल दिया हुआ है आपको, इसे देखकर प्रश्नों के उत्तर देने क्वेश्चन नंबर वन है find the number on the face B of the dice B पर कौन सा नंबर है? तो देखिए, पहले इसे थोड़ा समझ लेते हैं। यहाँ पर टू का अपोजिट तो फाइव होता है डाइस में। क्यों? क्योंकि इन सबके जो ये पासे होते हैं इसके इसके जितने फलक होते हैं, छह फलक पे तीन एक दूसरे के ऑपोजिट होते हैं। आपने देखा भी होगा लूडो वाला पासा जो होता है, जिससे हम लूडो खेलते हैं। तो जहाँ दो होता है उसके पीछे होता है बच्चों पाँच तो इन सब का टोटल आता है सेवन। ठीक है, जैसे दो और पाँच का टोटल आ गया सेवन। अब ए है वन तो इसका ऑपोजिट होगा सी, उसका पासे का मान होगा छः, एक और छः का सात हो गया। और ये यहाँ पर हमें दिया हुआ है, ये हमें दिया हुआ है यहाँ पर ये बी, ठीक है, बी का हो गया फोर, और यहाँ पर हमें थ्री दिया हुआ है, थ्री और फोर ये भी हो गए सेवन। तो ये टोटल सेवन, ये सिक्स फलक हो गए और इनका दो का टोटल आता है सेवन। तो हम बी का बता देंगे, बी का कितना होगा, फोर होगा। ये रहा बी का, बी किसके अपोजिट है, थ्री के अपोजिट है, ठीक है, बी तो इसका सेवन हो जाएगा। अब इसमें पूछा है find the sum of numbers on the faces A B and C in the figure. A B और सी का बताना है, तो देखिए ई का ये लिखा हुआ है वन, बी का लिखा हुआ है फोर और सी का लिखा हुआ है सिक्स। जब आप वन सिक्स फोर को ऐड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, इलेवन। ठीक है, अब यहाँ देखिए what is the sum of numbers और ऑन अपोजिट फेसेस ऑफ die, पासे के विपरीत फलकों पर आने वाले अंकों का योग। तो देखिए अभी हमने निकाला था ना, विपरीत फलक पर जो अंकों का योग आता है वो कितना आता है, सेवन आता है, तो सेवन हो गया। आपकी वर्कशीट सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.